तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक कप कच्चे चावल का ऐसा चटपटा नाश्ता जिसे घर में बड़े से लेके छोटे तक सभी बहुत पसंद करने वाले हैं और अचानक मेहमान आ जाए तो फिर तो क्या ही कहना। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप कच्चा चावल लिया था, जिसको मैंने यहाँ पर एक घंटा सोक करके रखा। अब इसका एक्स्ट्रा पानी मैंने यहाँ पर सारा निकाल दिया है। बहुत अच्छे से ये चावल है हमारे, ये अच्छे से भीग गए यानी सोक हो गए हैं। अब इनको हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सी जार में। हल्का फुल्का पानी अगर रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर से हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बिल्कुल कम पानी में ही हमें यहाँ पर पीसना है, ज़्यादा पानी बिल्कुल से भी नहीं डालना है। तो देखिए चावल हमारे कितने अच्छे से भीगे हुए थे, तो हमारा जो ये पेस्ट है एकदम स्मूथ बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल रबड़ी की तरह। तो चलिए अब इसको यहाँ पर हम एक मिक्सिंग बाउल में कर देंगे ट्रांसफ़र। सारा पेस्ट मैंने यहाँ पर निकाल लिया है मिक्सी में से। तो ये चमचे से इतने अच्छे से नहीं निकल रहा था तो मैंने इसको हाथ से निकाला है। अब यहाँ पर लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिनको मैंने यहाँ पर इस तरीके से कट कर लिया है। आप चाहें तो इनको मैश भी कर सकते हैं या फिर हाथ से भी मतलब रफली तोड़कर भी डाल सकते हैं। तो हमने जिस जार में चावल पीसे उसी जार में एज it is हम इनको यहाँ पर डाल देंगे और मात्र दो से तीन चम्मच पानी डाल के हमें यहाँ पर आलू को भी पीस लेना है, क्योंकि गुठली अलम्स ना रही, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो चलिए आलू भी एक पेस्ट की तरह हमारे यहाँ पर बनकर तैयार हो गए हैं। अब इस आलू के पेस्ट को हम यहाँ पर चावल का जो हमने पेस्ट ऑलरेडी बनाकर रखा था उसमें कर देंगे ट्रांसफ़र। तो हल्का फुल्का सा नाश्ता है, कभी भी अगर आपका कुछ चटपटा कुरकुरा खाने का मन और समझ में ना आए क्या बनाए, तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर से बना के देखें। तो यहाँ पर जो हमारे ये दोनों पेस्ट है, अब इनको हम हाथों से अच्छे से यहाँ पर मिक्स करेंगे। तो कोशिश कीजिएगा कि ये जो प्रोसेस है आप हाथ से ही करें, ये चम्मच या चमचे से इतने अच्छे से नहीं होगा। तो एक खुले मुंह का बर्तन लेना, जब आप इसको यहाँ पर मतलब पेस्ट को अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं तो जो अगर छोटे मुंह का बर्तन होगा ना उसमें अच्छे से ये इस तरीके से मिक्स नहीं हो पाएगा। तो ऐसा खुला सा बर्तन ले लीजिएगा जिसमें हम आटा वगैरह लगाते हैं। तो चलिए बस इतना ही मिक्स करना है, मतलब कह सकते हैं तीस से चालीस सेकंड अगर आप इसे यहाँ पर अच्छे से फेंट लेंगे ना तो ये फ्लफी सा हमारा जो पेस्ट है बनकर तैयार हो जाएगा और ये हल्का हो जाएगा काफ़ी। तो चलिए अब ऊपर से डाल देते हैं यहाँ पर हरा धनिया पत्ती। हरा धनिया पत्ती ना हो आपके पास सीज़न वाइज तो आप यहाँ पर मीठा नीम या कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर खूब सारी भरकर तीखे के लिए हरी मिर्च डाली है, दो से तीन, स्वाद अनुसार नमक डाला है। मिर्च आप अपने हिसाब से बैलेंस करके एक या दो भी डाल सकते हैं अगर बच्चों के लिए विशेष तौर पे बना रहे हैं। तो आधा चम्मच मैंने जीरा भी ऐड कर दिया है, क्योंकि इस नाश्ते में बहुत कम मिर्च मसाले जाते हैं, लाल मिर्च का उपयोग तो होता ही नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर मैंने मिर्च थोड़ी क्वांटिटी में ज़्यादा डाली है। आप ये मत कहिएगा कि मिर्च इतनी सारी डाल दी, क्योंकि हम लोग ऐसा ही तीखा खाते हैं। बाकी आप मिर्च अपने हिसाब से ऊपर नीचे बैलेंस कर सकते हैं।
तो चलिए यहाँ पर जो हमने इंग्रेडिएंट ऊपर से डाले थे उनको भी मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे दिया। तो ये एक हमारा बढ़िया सा चटपटा जो एक मिक्सचर है, पेस्ट है, बनकर तैयार हो गया। और हाँ, आपने इसमें देखा होगा मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल बाद में बिल्कुल भी नहीं किया है। चावल को पीसते वक्त थोड़ा बहुत पानी था और बाद में आलू को पीसते वक्त हमने दो से तीन चम्मच पानी लिया था, बस उतना ही। तो ये जो पेस्ट है इसमें बनाने में हमें आपको पानी की ज़रूरत नहीं लगेगी और ना ही कोई पानी इसमें डालना है। तो चलिए पेस्ट बनकर हो गया है रेडी। अब करना क्या है, अब इसे लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक कढ़ाई में दो चमचे तेल पहले बहुत अच्छे से गर्म कर लिए हैं, फिर मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैंने गैस को कर दिया है। अब यहाँ पर आप उंगलियों को थोड़ा सा गीला करके, यानी कि पानी से थोड़ा-थोड़ा पेस्ट लेके इस तरीके से कढ़ाई में छोड़ते जाए, जैसे हम पकौड़ी या पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल उसी स्टाइल में, पर डालना आपको यहाँ पर बहुत छोटे-छोटे अमाउंट में ही है। तो अगर रेसिपी देखते-देखते आप यहाँ तक आ चुके हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो और ऐसी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फ्रेंड या दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। और ये देखिए छोटे-छोटे डाले थे, पर डालने के बाद ये देखिए एकदम से जो उनका साइज़ है ना वो एकदम डबल हो गया है। तो इसीलिए मैंने पहले ही बोला था छोटे-छोटे अमाउंट में आपको यहाँ पर ये पेस्ट डालना है। और ये देखिए इनकी जो शेप है ना वो बिल्कुल ही चेंज हो गई है, कितने फूले-फूले कुरकुरे से बनकर तैयार हो गया। तो बस कुछ सेकंड के लिए अलट-पलट कर आप इनको यहाँ पर अच्छे से सेक लीजिए। और ये देखिए कुरकुरा चटपटा क्रिस्पीदार जालीदार नाश्ता बनकर हमारा बनकर यहाँ पर तैयार है। और बस इस तरीके से स्पाइडर छलनी से हम इस नाश्ते को निकाल लेंगे, एक्सेस ऑयल नीचे रह जाएगा, बिल्कुल सूखा सूखा कुरकुरा सा नाश्ता बनकर तैयार है। बाकी बचे हुए पेस्ट को भी मैंने यहाँ पर इस तरीके से डाल दिया और इनमें से भी मैंने कुरकुरा चटपटा नाश्ता बनाकर कर लिया है तैयार। तो सच में बिना तैयारी के, बिना ताम-झाम के एकदम झटपट वाला नाश्ता है। आप इस नाश्ते को इन बारिशों में बनाएं या फिर अचानक से घर में आ जाए बहुत सारे मेहमान और समझ में ना आए क्या बनाएं, घर में ना हो बेसन ना सूजी तो चावल तो होंगे ही होंगे। चावल से और उबले हुए आलू, यानी कि मात्र दो सामान से झटपट आप इस कुरकुरे क्रिस्पी नाश्ते को बनाकर तैयार करें। सच में मेहमान भी आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने ये किस चीज़ से बनाया, वो आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर मांगेंगे। तो आपने वीडियो कहाँ से देखी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी।